नमस्काल आप देख रहे हैं अप्टी नीव, सरी नहीं रगते हैं आज की खबरों पर आज को बता दे की दुधारा थाना चेते के साफियाबाद का उनिवासी सायद अर्माद रीजवी को मुकदमा अपराद संख्यार में फर्जी तरीके से खसाने और फीरिक के भाई द्वारा उच न्याले इस्टे हाडर लेने के पाद दी एक मार्ज को दुधारा पुलिस लारा मुहमद अर्शर रीजवी की जम कर पिटाई कर दिया जिससे वह गंभी डूप से घायलो गया जब की गाउं के लोग पुलिस की तारवाही से पूरी तरह से भैवीत है और पुलिस पर तीस लाक लेकर फरजी तरीके से इवक और परची को खताने की बात भी कर रहे हैं वहीं फीरी की माता ने पुलिस अजिच्छा को सिकाती पत्र शौप को न्याय की गवहार लगाई जिसकर पुलिस अजिच्छा जाटर को स्थूब ने पूरे मामले की चार्ज के लिए सगर छेत्रा अधिकारी को नामित कर दिया वही हमिर उद्धारा शामजेत को अचाने के साथी। या जोशी घ्रामी और पुलिस के ख़र करवाई करने की मांग कर रहे हैं, बंज्छे अज वाहन आ पर आप लोग. हम आममिला हो दूजे हैं क्या मामिला हो इसे चाहाने फ्जाना कर रहे हरे हैं अब करत थान दुस्मनाईक वजय से तो क्या पुलिस उन से मिली भी है हाँ मिले भी है पुलिस है डलाल हूं रुप्या खाता है लो अब इसको लेकर के आगे क्या करेंगा अब यह का आगे करेंगा कि अब अगे बढ़ के जा वन है वनन का कराई भाई हो चाहिए गाँ अगों में एक दलाल है जो वो दलाल के जरियान उनके प्रडिदार है उनको फर्जी केस में बज्ईाया जाता है हम मोख्के पे एक हपता हुआ इस गाउं में थे दर्वाजा बारी हम जाठ के बड़े हैं लकडी नाप रहे थे मोक्के पे धरोगा जी ने एसाई ने यहां आए बेचना करने हम से पूछे दो लोग यहां का भूत पूर परधान थी हमने कहा सुदामा यहां का कुछ जानतों मैंने कहा सरहां यह जाद के सिया है उनको बड़ी बुरी तरीका से मारा गया जो कि आप जहां मौाइना कर रहे हैं उस जमीन भुट्टू रिजबी के दलाल के जमीन में है जानवर और फरजी चार चाकसाई को पकड़ के ले गए यह दोनों भाई भाई को गाय और बाहिल के तरीका पीटा गया पीटने के बाद रानी के सगरे से छोड़ दिये छोड़ने के बाद हम लोग सुने जवार के जो कि हम लोग जानते आते हैं इस गाउं में और बराबर यही रोजी रोटी है एक दलाल के उज़ा से यहां के गाउं और जवार परसान है आपको जो पुलिस में फरजी फसाया था पूरा क्या मामला था किस बात को लेके फसाय गया है यह हमारे पड़ीदार जो है थाने के हिस्टेशीटर है अली अब्बाद सुर्फ भुट्टू रिजवी नाम है उनसे हमारी पुरानी रंजिस्चन लई है जमीनी विवात के वज़े से तो उन्होंने गाउं में हमारे मार्च में फरवरी की 16 फरवरी के कसाय मोले में शादी थी तो उसमें गवमास पका रहते सब तो उन्होंने मोग्री द्वारा करवा के साड़े 3.5 लाक ओर प्य दि जिसके घर बे शादी थी उनको एक लोको मुली मना दिया उसमें मेरा भी नामजर्ट करवा दी और ना तुम्हें वावर्चिक काम करता हूँ ना कसाई का हम लोग पुरानी रंजिस के कारण हमको फसाएं इसकी एप्लिकेशन हमारे भाई सेद मुम्मद अर्शव जो है वो दे रहे ते पैरवी कर रहे थे अब पैरवी कर रहे थे हमनों नोटरी बयान अलफी सियो साहब के कप्तान साहब के दिया कि हम लोग बेगुना है अब सबूत दाखिल कितने कि सब को मिटा गया इस यो के इस टोनों साहब खुद आके जिसके घर में वार्दात हुआ तो पूरी वीडियो ग्राफी बनाएती यहां तक कि वह सबूत भी मिटा दिया गया है और फिर हमारे जो शुदक्ति है कि हरम करता है नड बॉल तैयार करके करोडो की संपत्ती बना लिया है उसकी जाच होने चाहिए कि इतनी संपत्ती हो कैसे बनाया हमारे पीछे पड़ा हमारे भाई पैरवी जो कर रहे थे सब मुममब अर्शन उनको फर्जी मुकदमे में फसा दियें जिस दिने एक मार्ज को घटना हुई है वो घटने के दौरान हमको पकड़ ले गए तेस्टो साहब पकड़े तो हमारे भाई है ना दर्वाजे पर कहें कि हमारे पाथ इस्टे आउडर है किस आधार पर पकड़ रहे हैं तो बोले कि इस्टे नेतागीरी कर रहे है इस्टे आउडर लेके हाई कोड का फार दिए और फारने के बाद बोले नेता गई अश्री परकाश यादो वह फार दिये हुमारे भाई को इतना मार दिये काफी चोटे हैं हमने इस पर पटल है काटे के उदर उनको एडमिट कराया और जीस घटना में हमने कप्तान साहब को सरकारी हस्पताल में मुलाकात किये और यहां जानवर जो बरामत किये हैं वो हिस्टी सीटर के बगईचे से हुआ है जो अली अब्बा सुर्फ वुट्टू है हमारा जो पुरानी रंजी सरकता है उसको बाकी मुल्जिम नहीं बनाने का हमा मारे भाई को खाफी मारे हम लोग को धमकी आया जा रहा है कि अगर कहीं जाओगे तो तुम लोग को इन्या जिन्दगी खराब कर देंगे और यहां छोड़ जाओगे पुरी जाजाद हमारी हो जाएगी हिस्टी सूटर द्वारा धमकी मिल लए अब बुद्वार के दिन आ